इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है एक कप पोहा, जिसे हम राइस फ्लेक्स या फ्लैटन राइस भी कहते हैं। इसे हम दो से तीन बार धो लेंगे और धोने के बाद इसका जो पानी है उसे फेंक देंगे और इसे हम देखिए इस तरीके से छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे तरीके से फूल जाए। इसे हम आठ से दस मिनट के लिए साइड में रख देंगे। अब देखिए पोहा अच्छी तरीके से फूल चुका है और अब हम इसे हाथों से मसलेंगे और इसे मैश करेंगे। अगर आप इसे मिक्सी के जार में भी डालना चाहते हो तो मैश कर सकते हैं, लेकिन उसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो ये देखिए मैं तो इसे हाथों से ही मैश कर रही हूँ ताकि सारी चीज़ें इसमें अच्छे तरीके से बाइंड हो जाए। तो ये देखिए जैसे जैसे हम इसे मसल रहे हैं ये बहुत ही अच्छी तरीके से मैश हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे तीन उबले हुए आलू। आलू और पोहे का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है, इससे नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है। तो ये देखिए हमने आलू डाल दिया। अब डालेंगे इसमें नमक हमारे स्वाद अनुसार और डालेंगे इसमें हरा धनिया। यहाँ पर मैंने आधे कप के करीब बारीक कटा हुआ हरा धनिया लिया है। अब इसके लिए हम तड़का तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है tadka pan. इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म होगा हम डालेंगे वन टीस्पून राई, वन टीस्पून डालेंगे ज़ीरा, फिर डालेंगे इसमें हम हरी मिर्च। यहाँ पर हरी मिर्च मैंने लगभग दो ली है, आप आपकी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम करी पत्ता। यहाँ पर मैंने 10 से 12 पत्ते लिए हैं और इसे हाथों से तोड़कर मैं इसमें डाल रही हूँ। और इसके बाद डालेंगे हम भुनी हुई मूंगफली के दाने। इसे मैंने क्रश कर लिया है। भुनने के बाद मैंने इसके छिलके हटा दिए हैं और इसे कूट लिया है, मतलब इसे क्रश किया है और इसके अंदर, इस तड़के के अंदर डालकर मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए भून लूँगी। और इस मज़ेदार तड़के को हम डालेंगे पोहे के मिश्रण के अंदर। तो चलिए हमारा तड़का तैयार है। अब हम ये इस तड़के को पोहे के अंदर डाल देंगे और इस तड़के की वजह से इस नाश्ते में बहुत अच्छा स्वाद आएगा। यकीन मानिए आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। अब ये तड़का बहुत गर्म है तो पहले आप हाथों से ही इसे मिक्स करें, सॉरी चम्मच से मिक्स करें और इसके बाद इसे हाथों से मैश कीजिए। देखिए यहाँ पर हाथों से इसे अच्छे तरीके से मैश करते हुए ही मिलाना है ताकि ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए, ताकि हमें इसके अंदर स्टफिंग भरने में आसानी हो। तो ये देखिए हमने इसे मसल मसल कर मैश कर लिया है, मिक्स कर लिया है और ये हमारा पोहे वाला मिश्रण बनकर तैयार है। बहुत अनोखी रेसिपी है और बहुत ही स्वादिष्ट है। अब हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। तो कढ़ाई में हमने ले लिया है एक चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म होगा हम इसमें डालेंगे ज़ीरा आधा टीस्पून, फिर डालेंगे हम इसमें दो हरी मिर्च, चार लहसुन की कलियाँ डालेंगे और एक छोटा टुकड़ा अदरक लेंगे जिसके हमने दो टुकड़े कर लिए हैं। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। जैसे ये भून जाएगा हमें इसमें डालना है करी पत्ता, लगभग आठ से दस पत्ते। और देखिए ये भी अच्छी तरीके से भून चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हरे मटर। जी हाँ, अभी सर्दियों में हरे मटर काफ़ी अच्छी तरीके से फ्रेश फ्रेश ताज़े ताज़े आते हैं मार्केट में। आप इसका इस्तेमाल करके ये नाश्ता बनाएं, लेकिन अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे बिना स्टफिंग के भी ये नाश्ता बना सकते हैं। तो मैंने एक कप हरे मटर लिए हैं। इसके बाद डालेंगे हम हरा धनिया, लगभग आधे कप के करीब। और देखिए यहाँ पर हमने धनिए के डंठल के साथ इसे लिया है ताकि डंठल में जो फ्लेवर होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, इसे नाश्ता और ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। अब हमें इसे सिर्फ पाँच मिनट के लिए भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है हमें। पाँच मिनट के बाद हमें गैस की फ्लेम को कर देना है बंद और इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। तो आप देख सकते हैं हमें इस, हमने इसे ज़्यादा नहीं भुना है। ठंडा होने के बाद हम इसे मिक्सी के जार में डालेंगे और डालेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और इसे पीस लेंगे। पीसते वक्त हमने पानी बिल्कुल भी नहीं डाला था, इस बात का ध्यान रखना है। हमें बिना पानी डाले ही इसे पीसना है और बहुत ही आसानी से पीस जाता है ताकि हम इसके छोटे-छोटे बॉल बना सकें। तो ये देखिए अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल बनाएंगे। बहुत ही मतलब मीडियम साइज़ के बॉल बनाना है ताकि हमें पोहे वाले मिश्रण के अंदर इसे आसानी से, अ, हम इसे स्टफ़ कर सकें। तो ये देखिए हम इसके छोटे-छोटे बॉल बना रहे हैं और बहुत आसानी से बन जाते हैं। तो यहाँ हमारी ये स्टफिंग तैयार है और हमारा ये पोहे वाला मिश्रण भी तैयार है। अब मैं आपको इसे स्टफ़ करना बताऊंगी। तो पहले आपको हाथों से इसका बॉल बनाना है और उसके बाद हाथों से अच्छे तरीके से इसे फ्लैट करते हुए इसमें ये स्टफिंग को स्टफ़ करना है और धीरे-धीरे देखिए इसका जो बॉल है इसे पैक करना है। पहले आपको मुट्ठी में इसे दबा दबा कर पैक करना है, उसके बाद आप इसे अच्छा शेप दें। इसी तरीके से आपको ये सारे बॉल तैयार कर लेने हैं। और अगर आपको ये स्टफिंग नहीं बनानी है तब भी आप इसे बिना स्टफिंग के भी बना सकते हैं। तो एक बात का ध्यान रखें, अगर आपको जल्दी हो और अगर आपके पास स्टफिंग बनाने का समय नहीं है तो आप देखिए इसी तरीके से सिर्फ पोहे और आलू का ये लाजवाब नाश्ता बनाकर आप इसके बॉल्स बनाकर इसे फ्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए हम बिना स्टफिंग वाला भी बॉल बनाकर आपको दिखा रहे हैं। बहुत आसानी से ये भी बन जाता है। और इसी तरीके से आपको सारे बॉल्स रेडी कर लेने हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने सारे बॉल्स बना लिए हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है लेकिन टेस्ट में काफ़ी लाजवाब है।
अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हम यहाँ पर इसे बहुत ज़्यादा तेल में बिल्कुल भी फ्राई नहीं करेंगे। हम यहाँ पर लेंगे अप्पे का पैन। इसमें हम दो दो तीन तीन ड्रॉप मतलब two two three three drop oil drop करेंगे और इसी तेल में ही हम इसे फ्राई करेंगे। बहुत ही कम तेल में ये फ्राई होंगे, लेकिन बहुत ही ज़्यादा करारे बनेंगे, क्योंकि हमने इसमें पोहा और आलू डाला है। तो ये देखिए हमने सारे बॉल इसमें डाल दिए हैं और इसे अब हम अलट पलट कर अच्छे तरीके से गोल्डन कलर या फिर ये जब तक क्रिस्पी नहीं हो जाते तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। इसे फ्राई करने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता, लगभग पाँच से छः मिनट ही लगते हैं। और ये देखिए ये फ्राई हो चुके हैं। आपको मैं नज़दीक से दिखा रही हूँ कितने मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद हमें ज़रूर ज़रूर बताइएगा। तो देखिए अब ये पहला बैच अच्छे से फ्राई हो चुका है और कितने सुंदर और कितने सॉफ्ट, ऊपर से ये बहुत ही करारे हैं और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट हैं। तो ये हमारे पहली बैच रेडी हो चुकी है। अब मैं आपको इसे दिखाती हूँ कि ये कितने क्रिस्पी और करारे। बीच से इसे कट करके भी दिखाऊँगी कि बीच में इसकी जो स्टफिंग है वो किस तरीके से दिखाई देती है। बहुत ही चटपटी, करारी, टेस्टी ये बॉल बनकर तैयार हो चुके हैं जो बिल्कुल अनोखे और स्वादिष्ट हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद हमें ज़रूर बताएँ कि आपको कैसे लगे। अच्छे लगे हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना।